राधे राधे, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का Radhe Krishna bhakti में। आज की वीडियो में हम दीप कलश और श्री कलश के बारे में जानेंगे। दीप कलश की स्थापना कब की जाती है और श्री कलश की स्थापना कब की जाती है, कलश से संबंधित सभी जानकारियाँ हम आज की वीडियो में जानेंगे। तो देखिए, सबसे पहले कलश की स्थापना के लिए चावल ले लेंगे। आप चावल को रंग भी सकते हैं या सादा भी ले सकते हैं। अब चावल से हम अष्टदल कमल बना लेंगे। थोड़े से चावल रख देंगे और उस पे हम आठ लाइनें इस तरह से लगा देंगे। ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। आप अष्टदल कमल भी बना सकते हैं या आप ऐसे भी चावल रख सकते हैं। इसके बाद देखिए, हमें एक कलश लेना है। कलश आप तांबे का, पीतल का या मिट्टी का भी ले सकते हैं। जिस तरह का आप कलश लेना चाहें उस तरह का आप कलश ले सकते हैं। अब कलश पे स्वास्तिक बना ले। स्वास्तिक आप पूर्ण बनाएं, यानी साइड में ये दो लाइन भी बनानी है। पूर्ण स्वास्तिक हमें बनानी है। कलश के कंठ पे मौली बांध ले। इसके बाद कलश को चावलों पे स्थापित करें। अब कलश में हम सबसे पहले गंगा जल डालेंगे। इसके बाद हम शुद्ध जल से कंठ तक कलश को भर लेंगे। अब देखिए, कलश में हम सुपारी डालेंगे, हल्दी की गांठ। अगर हल्दी की गांठ नहीं है आपके पास तो आप हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं। लौंग, इलायची, एक सिक्का, दुर्वा और अक्षत, ये सभी चीज़ हमें कलश में डालना है। अगर इसमें से कुछ आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, कम से कम पांच चीज़ तो ज़रूर डालें। अब हम आम या अशोक के पत्ते ले लेंगे। आप आम के या अशोक के किसी के भी पत्ते ले सकते हैं। पत्तों को अच्छे से पानी से साफ करके उस पे चंदन और रोली से तिलक करके हम कलश में सजा लेंगे। आप पाँच या सात जितने चाहे उतने पत्ते ले लें, बस ध्यान रखें कि पत्ते कटे फटे नहीं होने चाहिए। इसके बाद देखिए, हम एक प्लेट में स्वास्तिक बना के कलश पे रख देंगे। स्वास्तिक का चिन्ह बनाना बहुत ही शुभ होता है, तो आप स्वास्तिक बना लें। आप चाहें तो इस पे कटोरी भी रख सकते हैं। इसके ऊपर हम थोड़े से चावल रख देंगे, तो आप थोड़े से चावल रख दें। इसके बाद हम दीपक प्रज्वलित कर लेंगे, तो आप दीपक रख दें और उसे प्रज्वलित कर लें। तो इस तरह से हमारे दीप कलश की स्थापना हो जाएगी। कलश की स्थापना भगवान की फ़ोटो के दाहिने हाथ की साइड की जाती है, यानी जब आप पूजा करेंगे तो कलश भगवान की फ़ोटो के दाहिने साइड होना चाहिए और आपके बाएं साइड। दीप कलश की स्थापना एक दिन की जो पूजा होती है उसमें की जाती है। विशेषकर देवों की पूजा में दीप कलश की स्थापना की जाती है।
अब हम श्री कलश के बारे में जानते हैं। तो देखिए, श्री कलश की स्थापना भी बिल्कुल इसी तरह से की जाती है। ऐसे ही आपको चावलों का आसन देना है, उस पर कलश रखना है और जो भी सामग्री आपने दीप कलश में डाली है वही सब कुछ इस कलश में भी आपको डालना है। बस आपको दीपक की जगह नारियल रखना है। नारियल आप पानी वाला ले और उसमें वस्त्र रूपी कलावा या चुनरी आपके पास जो भी है उसे लपेट दें। इसके बाद आप नारियल का जो मुख है वो अपनी तरफ करते हुए कलश पे स्थापित करें। ये जो डंठल है वो कलश के पीछे साइड होगा और जो मुख है वो सामने की तरफ होगा। इस तरह से हम दीप कलश और श्री कलश की स्थापना करते हैं। श्री कलश की स्थापना नौ दस दिन तक जो पूजा चलती है उसमें की जाती है। माता रानी की पूजा में श्री कलश की स्थापना की जाती है। उम्मीद है वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगा। अगर वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल Radhe Krishna bhakti को सब्सक्राइब करें। Thank you. Radhe Radhe. जय श्री कृष्णा।